आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, question में दिया है कि in the given arrangement the rod is free to rotate about the hinge. तो ये इस हिंज के अबाउट फ्री टू रोटेट है, यानी कि इसके अबाउट ये रोटेशन कर रही होगी किसी ओमेगा डैश से या किसी ओमेगा से। And it is in constant contact with the equilateral triangle of block. ये आपके पास equilateral ट्रायंगल है जिसका बेस जो है वो इतना दिया गया है। तो अगर equilateral ट्रायंगल है तो जो भी उसका बेस होगा वही अदर साइड्स भी होंगी। तो इस साइड का भी length two A by root three होगा। तो इस बेस का जो लेंथ है सेम लेंथ इस साइड का भी होगा, ठीक है। If the block is moving horizontally with the speed of 20 metre per second, तो ये 20 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा है। तो अगर ब्लॉक मूव कर रहा होगा तो ब्लॉक का ये पॉइंट भी 20 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा होगा। तो यानी कि रॉड का ये पॉइंट भी 20 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा होगा, ठीक है। Then find the magnitude of angular velocity. तो आपको एक्चुअली में इस ओमेगा को पता करना है, इस ओमेगा की वैल्यू क्या होगी जब theta जो होगा वो 30 डिग्री सेल्सियस होगा, ठीक है। तो देखो सिंपल सा है, आपको ये एच पहले पता करना पड़ेगा। तो देखो कैसे पता करेंगे इसे, ये हाइट ये लेंथ आपको पता है two A by root three, और ये लेंथ आपको पता हो जाएगा कि ये इसका हाफ होगी, तो यानी कि ये हो जाएगा ए बाई रूट थ्री। तो एच की वैल्यू पाइथागोरस थ्योरम से क्या हो जाएगी, रूट ओवर पाइथागोरस थ्योरम आपको आता होगा, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस का दिस लेंथ। तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर कितना होगा, four A square by three minus का इसका square A square by three, और इसको जब आप सॉल्व करोगे तो एच की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन ए, ठीक है। तो एच एक्चुअली यहाँ से कितना आ गया, ए, तो एच यहाँ से ए आ गया। हमारे पास इस ट्रायंगल को आप देखो, जो ये ट्रायंगल है आपके पास, इस ट्रायंगल में देखो क्या हो रहा है कि एक आपको लेंथ एच दिया गया है जो कि ए है, ये डिस्टेंस एक्स दिया गया है, ये एंगल theta 30 दिया गया है, आपको ये लेंथ पता करना एच डैश। तो एच डैश कैसे पता करेंगे, तो साइन कंपोनेंट आप ले लो इसका, तो sine 30 degree will be equals to perpendicular जो कि ए है upon H dash. Sine 30 degree की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई टू, तो यहाँ से एच डैश की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू ए। तो अब देखो हमको क्वेश्चन में कई सारी इन्फॉर्मेशन पता चल गई है, अब कैसे यूज करना है ये देखते हैं। तो देखो इसमें क्या हो रहा है कि आपके पास ये रॉड है जहाँ से टू ए डिस्टेंस पर एक पॉइंट है जिसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में 20 मीटर पर सेकेंड है, तो इसका ओमेगा पता करना है। तो सिंपल सा केस आपके पास बन गया कि आपके पास एक रॉड है।
और उस रॉड का एक पॉइंट इधर 20 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है, ठीक है। रॉड का एक पॉइंट 20 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है। इस ओ के अबाउट आपको एंगुलर मोमेंटम पता करना है, सॉरी angular velocity पता करनी है। तो आपको पता है कि ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, V perpendicular divided by R. R का मतलब ये डिस्टेंस जो कि टू ए है। वी परपेंडिकुलर का मतलब क्या होता है, V sine theta. Sine theta का मतलब कि ये एंगल अगर theta है तो उसका ये कंपोनेंट we sine theta, ठीक है। तो V sine theta divided by R कितना है, टू ए। तो वी आपको ऑलरेडी पता है ट्वेंटी, साइन theta आपको पता है थर्टी, यानी कि वन बाई टू, और टू इंटू ए की वैल्यू उसने ऑलरेडी वन दे करके रखा है, तो ए यहाँ से कितना हो जाएगा वन। तो it is twenty divided by four, तो ओमेगा की वैल्यू कितनी आ गई, twenty divided by four equals five radian per second, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से आंसर आ गया। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।